हेलो दोस्तों, मैं पूजा सक्सेना फिर से आपके सामने हाजिर हुई हूँ एप्टीट्यूड की क्लास ट्वेल्व के साथ में, ये कहें प्रॉफिट एंड लॉस की वीडियो फोर के साथ में। यदि दोस्तों आपको मेरी वीडियोस का एक्सप्लेनेशन या कहें मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। A dishonest businessman sells 900 gram in place of 1 KG. एक बेईमान बिजनेसमैन है, वो क्या करता है, एक किलो की जगह 900 ग्राम सेल करता है। इस तरीके का क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाता है। एट the CP, जितने रुपए में उसने खरीदा है एक किलो, उतने में वो एक किलो की जगह 900 ग्राम सेल करता है, तो उसे कितना परसेंट प्रॉफिट होता है ये हमें निकालना है। इस तरीके के क्वेश्चन को करते समय हम बहुत आसान है लिखेंगे प्रॉफिट परसेंट। प्रॉफिट परसेंट देखिए कितने का उसको फायदा हुआ, उसे फायदा हुआ 900 ग्राम, वो सॉरी 100 ग्राम का। समझ लीजिए 900 रुपए पर, ये तो मैं आपको समझाने की बता लिए बता रही हूँ, 900 रुपए यदि उसने इन्वेस्ट किए तो उसे 100 रुपए का फायदा हो गया। ये समझाने के लिए है केवल। अब प्रॉफिट परसेंटेज निकालना है। असल में इसको यदि हम कंसीडर करें ऐसे तो 900 ग्राम बेचा उसने, एक किलो बेचना था लेकिन उसने बेचा उसकी जगह 900 ग्राम, किस पर, सीपी पर। इसको आप इस तरीके से समझ लीजिए, मान लीजिए मैंने किसी रुपए पर एक किलो चीज खरीदी और उतने ही रुपए पर 900 ग्राम चीज बेच दी, एक किलो की जगह क्या सेल कर दी, 900 ग्राम सेल कर दी। तो क्या हुआ, आ, मैं कहूंगी कि लगभग 100 ग्राम का मुझे फायदा हो गया। तो यहाँ कुछ वही कॉन्सेप्ट चल रहा है, फायदा या कहें लॉस या प्रॉफिट ऊपर लिखते हैं, जितने पे बात कर रहे हैं उसे नीचे लिखते हैं, इंटू हंड्रेड कर देते हैं। अब देखिए हंड्रेड दो जीरो से मैंने दो जीरो कैंसिल कर दिए, मेरा आंसर आ गया हंड्रेड अपॉन नाइन, जिसको मैं कह सकती हूँ eleven over one upon nine percent. ठीक है दोस्तों, चलिए हम स्टार्ट करते हैं अगला question. A discount is given firstly of ten percent and then of fifteen percent. सबसे पहले दस परसेंट डिस्काउंट दिया गया और फिर पंद्रह परसेंट दे दिया गया, तो वास्तविक डिस्काउंट क्या हुआ? इसके लिए एक फॉर्मूला हमने परसेंटेज में भी बताया था कि A plus B plus A B बटा सौ। तो देखिए क्योंकि डिस्काउंट है तो डिस्काउंट को हमेशा ध्यान रखिएगा, माइनस से शो करेंगे। पहले हुआ माइनस का दस, फिर हुआ माइनस का बीस, फिर फॉर्मूला क्या है, प्लस का ए बी, तो माइनस का दस गुणा माइनस का पंद्रह अपॉन हंड्रेड। ठीक है दोस्तों, अच्छा अब देखिए माइनस दस और माइनस पंद्रह क्या हो गया, माइनस का पच्चीस। ठीक है, इनका किया तो माइनस और माइनस प्लस हो गया, ये हो गया एक सौ पचास बटा सौ। आंसर क्या आ गया? ये आ गया माइनस ट्वेंटी फाइव प्लस का वन पॉइंट फाइव, तो हमारा क्या आ गया? माइनस का ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव। तो हम यहाँ से कह सकते हैं twenty three point five percent हो गया हमारा डिस्काउंट। दोस्तों, एक डायरी बना लीजिए और उसमें इन एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस को नोट कर लीजिए। आप देखेंगे किसी भी लेवल का एग्जाम ले लीजिए, क्वेश्चन घुमा फिरा के लगभग यही आते हैं। तो चलिए फिर मिलेंगे दोस्तों इसी तरीके की एप्टीट्यूड के वीडियो के साथ में।